नमस्ते दोस्तों, जोहार, मैं Abhishek Chakraborty आप सभी का फिर से अपने वीडियो चैनल पर स्वागत करता हूं। दोस्तों क्लास 8 का आज जो होने वाला एग्जाम है उसका टॉप मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस देखने वाले सामाजिक विज्ञान का, जो कि बहुत सारे क्वेश्चंस इसी वीडियो के माध्यम से आप लोगों को डायरेक्ट सवाल पूछे जाएंगे। तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं पहला क्वेश्चन क्या दिया गया, भारत के गवर्नर जनरल कौन थे। तो दोस्तों क्वेश्चन स्टार्ट करने से पहले चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि इसके बाद क्लास 9 का आप लोग का चैप्टर वाइज चैप्टर जो है आगे की पढ़ाई कंटिन्यूसली कराया जाएगा, ताकि आप लोग जो है बेहतर तैयारी करके अच्छा एग्जाम में स्कोर कर सके। तो दोस्तों यहाँ पे पूछा गया भारत के पहले गवर्नर जनरल कौन थे, तो करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका, कौन सा करेक्ट आंसर होगा, ऑप्शन नंबर 4 वैरन हेस्टिंग जो करेक्ट हो जाएगा। पूछा गया नेक्स्ट पूछा गया जेम्स मिल कहाँ के निवासी थे, तो जेम्स मिल कहाँ के निवासी थे, स्कॉटलैंड जो होगा करेक्ट हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। लास्ट में आप लोग कमेंट करके बताइएगा 50 में आप कितना सही कर पा रहे हैं, ठीक है। राज हड़प नीति जो है किसने शुरू की थी दोस्तों, तो राज हड़प नीति जो है लॉर्ड डलहौजी के द्वारा शुरू किया गया था। चलिए आगे क्वेश्चन को देख लेते हैं। टीपू सुल्तान कहाँ का शासक था, तो टीपू सुल्तान कहाँ का शासक था दोस्तों, तो मैसूर का शासक थे, करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। रैयतवाड़ी व्यवस्था किस क्षेत्र में लागू की गई थी, तो रैयतवाड़ी व्यवस्था जो किस क्षेत्र में, मुंबई और मद्रास में, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। महाड़वाड़ी व्यवस्था, ठीक है, ये क्वेश्चन आप लोग को एग्जाम में जरूर देखने को मिलेंगे। तो ऑप्शन नंबर 4 जो होगा हॉल्ट मेकिंग जो है यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। कोल विद्रोह कब हुआ था, तो कोल विद्रोह हुआ था ऑप्शन नंबर 1 करेक्ट हो जाएगा 1831 से 32 के बीच, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 8 की ओर। संताल विद्रोह का नेतृत्व किसने किया, तो संताल विद्रोह का नेतृत्व किसने किया था दोस्तों, ऑप्शन नंबर 2 जो है करेक्ट हो जाएगा सिद्धू कानू ने, ठीक है। चलिए आगे क्वेश्चन को देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 9 में क्या बोला गया, भारत में पहली सूती कपड़ा मिल कहाँ स्थापित किया गया था, तो क्वेश्चन नंबर 9 का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर 2 मुंबई जो होगा करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 10 देख सकते हैं दोस्तों, क्या पूछा गया, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में को और किस नाम से जाना जाता है, तो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति को और किस नाम से जाना जाता है दोस्तों, यहाँ पे याद रखिएगा ऑप्शन नंबर 1 जो है करेक्ट हो जाएगा, सिपाही विद्रोह के नाम से जाना जाता है। क्वेश्चन नंबर 11 देख सकते हैं दोस्तों, क्या पूछा गया, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का नेतृत्व रांची में किसने किया था, तो रांची में किसने किया था दोस्तों, तो क्वेश्चन नंबर 2 जो होगा करेक्ट हो जाएगा विश्वनाथ सहदेव ने किया था, ठीक है। ये आप लोग का बहुत सारे एग्जाम में भी जो है एसएसटी का क्वेश्चंस देखने को मिलेगा, जो आगे आप लोग रेलवे, जेपीएससी, ठीक है, जेएसएससी का एग्जाम दीजिएगा उसमें भी। शांति निकेतन की स्थापना किसने की, तो बहुत ही ईजी क्वेश्चन है दोस्तों और ये आप लोग को मालूम होना चाहिए। शांति निकेतन की स्थापना किसने की, रविंद्रनाथ टैगोर ने, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। क्या पूछा गया, भारतीय शिक्षा का मैग्ना कार्टा कहा जाता है, तो 13 नंबर का करेक्ट आंसर हो जाएगा option number 2 Charles Wood के नीति पत्र को, ठीक है। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर 2 करेक्ट हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। क्या बोला गया, सती प्रथा को दूर करने का श्रेय किसे गया है, तो सती प्रथा को दूर करने का श्रेय किसे गया है, ऑप्शन नंबर 4 जो होगा लॉर्ड विलियम बेंटिक को गया है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 15 में क्या बोला गया, हिंदू विधवा पुनर्विवाह अधिनियम किस वर्ष लागू किया गया, तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर 3। आप लोग बताइएगा हिंदू विवाह पुनर्विवाह को जो है स्टार्ट करने में कौन बहुत बड़ा भूमिका निभाए थे, नीचे कमेंट करके जरूर बताइएगा। हालांकि इसका जो है डेट पूछा गया तो ऑप्शन नंबर 3 जो है करेक्ट आंसर हो जाएगा अठारह सौ छप्पन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं।
आर्य समाज की स्थापना किसने की? बहुत ही इजी क्वेश्चन है और ये क्वेश्चन आप लोग को मालूम होना चाहिए। आर्य समाज की स्थापना किसने की थी दोस्तों? तो आर्य समाज की स्थापना ऑप्शन नंबर थ्री फोर राजा राममोहन राय के द्वारा किया गया था। और सती प्रथा को उन्मूलन में भी इनका बहुत बड़ा योगदान रहा था दोस्तों, सती प्रथा को खत्म करने में, ठीक है। और इन्हें जो है राजा की उपाधि जो है किन्होंने दी थी, किन मुगल बादशाह के द्वारा इन्हें राजा की उपाधि दी गई थी, आप लोग नीचे उसका नाम कमेंट करके जरूर बताइएगा, ठीक है। क्वेश्चन पूछा गया नेक्स्ट देख सकते हैं सत्रह नंबर पे बोला गया निम्न में से कौन पारसी समाज के अग्रणी समाज सुधारक थे? तो पारसी समाज के पूछा गया दोस्तों, तो पारसी समाज के जो है आपका दादा भाई नौरोजी जो होगा करेक्ट हो जाएगा। इनको जो है दादा भाई नौरोजी को जो है आपका नरम दल और गरम दल जो है दोनों ही इनको काफ़ी ज़्यादा मानते थे, रिस्पेक्ट करते थे, ठीक है, और इनके बातों को सभी सुना करते थे। तो आगे पूछा गया बंगाल विभाजन के समय भारत का गवर्नर जनरल कौन था? मोस्ट फेवरेट क्वेश्चन दोस्तों, तो option number one Lord Curzon जो होगा करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। चलिए देख लेते हैं अगला क्वेश्चन, आप लोग को सबको जानते हैं, करो या मरो का नारा किसके द्वारा दिया गया था? महात्मा गांधी के द्वारा दिया गया था। चलिए अगर पूछा जाता दोस्तों कि सुभाष चंद्र बोस के द्वारा जो कहा गया था क्या, दिल्ली चलो, ठीक है, दिल्ली चलो का नारा किन्होंने दिया था? सुभाष चंद्र बोस ने दिया था, ठीक है। इनकलाब जिंदाबाद किन्होंने कहा था? आप लोग नीचे कमेंट करके जरूर बताइएगा। बीस नंबर पर पूछा गया उन्नीस सौ अट्ठाईस में ओलंपिक में हॉकी स्वर्ण पदक जीतने वाले भारतीय टीम के कप्तान कौन थे दोस्तों? तो बीस का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर जयपाल सिंह मुंडा, ठीक है। चलिए जब संविधान बन रहा था तो इन्होंने संविधान बनने के समय में इनका भी बहुत बड़ा भूमिका रहा है दोस्तों, याद रखिएगा। चलिए आगे क्वेश्चन पूछा गया विश्व का सबसे बड़ा लिखित संविधान किस देश का है? तो अपना भारत देश का है, ठीक है। चलिए आप लोग बताइएगा कि भारत में जब संविधान कब लागू किया गया था और संविधान बनकर कब तैयार होता, अगर आप ये बता दिए तो और एक क्वेश्चन बताइएगा कि संविधान बनने में कितना समय लगा था, तो या आप लोग बता दीजिएगा इसका नीचे कमेंट करके आंसर, जिनका करेक्ट होगा लाइक किया जाएगा, ठीक है। चलिए आगे क्वेश्चंस को देखते हैं। क्या पूछा गया, संविधान द्वारा प्रदत्त मौलिक अधिकारों की संख्या कितनी है? तो बाईस नंबर का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर टू छः, ठीक है। आप लोग को याद है क्या छः मौलिक अधिकार, नीचे कमेंट कीजिएगा। क्वेश्चन बोला गया तेईस नंबर में भारत एक संप्रभु राष्ट्र कब बना? तो तेईस का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर वन, ठीक है, जब भारत एक दूसरे के चंगुल से आज़ाद हुआ, ब्रिटिशर्स से आज़ाद हुआ, ठीक है, पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को। चौबीस नंबर पूछा गया लोकसभा और विधानसभा के चुनाव कितने वर्षों के समय अंतराल पर होता है? तो चौबीस का आप सभी जानते हैं हर हर पाँच साल में जो है इनका चुनाव होता है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव पूछा गया है भारत की प्रथम महिला राष्ट्रपति का नाम। तो प्रथम महिला राष्ट्रपति का नाम अभी द्रौपदी मुर्मू सोच के मत लगा दीजिएगा दोस्तों, क्योंकि भारत की प्रथम महिला जो है राष्ट्रपति कौन बनी थी? प्रतिभा सिंह पाटिल, ठीक है, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते, अगर वर्तमान में पूछा जाएगा अभी कौन है तब द्रौपदी मुर्मू होगा, लेकिन प्रथम पूछा गया है तो प्रतिभा सिंह पाटिल। आप लोग नीचे कमेंट करके बताइए कि भारत की प्रथम महिला प्रधानमंत्री कौन थी, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। स्वतंत्रता के पश्चात भारत में प्रथम आम चुनाव किस वर्ष हुआ? तो छब्बीस का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? तो छब्बीस का जो है ऑप्शन नंबर वन उन्नीस सौ बावन में हुआ, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। लोकसभा में सदस्यों की अधिकतम संख्या कितनी निश्चित की गई है? तो 27 का करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर थ्री जो है पाँच सौ बावन जो है करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख सकते हैं ट्वेंटी एट में पूछा गया भारत का शीर्ष न्यायालय कौन सा है? तो भारत का शीर्ष न्यायालय जो है कौन सा है दोस्तों? तो ऑप्शन नंबर टू सर्वोच्च न्यायालय जो है करेक्ट हो जाएगा। चलिए आगे क्वेश्चन को देखते हैं। देश में उच्च न्यायालय की कुल संख्या कितनी है? तो उनतीस का जो है करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका तीन। तीन नंबर वाला जो ऑप्शन है उनतीस जो होगा यहाँ पे आपका, सॉरी चौबीस जो होगा आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया तीस नंबर पे, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के द्वारा अस्पृश्यता का उन्मूलन किया गया यानी छुआछूत का अंत किया गया? तो अनुच्छेद सत्रह, याद रखिएगा कौन सा अनुच्छेद, आर्टिकल सेवनटीन के तहत जो है छुआछूत यानी अस्पृश्यता का अंत किया गया है, ठीक है। चलिए पूछा क्या गया, झारखंड में कुल कितने प्रकार की जनजातियां निवास करती है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। तो ऑप्शन नंबर फोर बत्तीस जनजातियां, ठीक है। चलिए आगे क्वेश्चन पूछा गया, सर्व शिक्षा अभियान की शुरुआत कब की गई थी? सर्व शिक्षा अभियान की शुरुआत ऑप्शन नंबर फोर दो हज़ार एक से दो हज़ार दो के बीच में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया, कौन सी योजना गरीब महिलाओं को निःशुल्क एलपीजी गैस कनेक्शन उपलब्ध कराने से संबंधित है? तैंतीस का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना के तहत जो है लोगों को क्या मिला है, घर घर जो है गैस का चूल्हा मिला हुआ है, ठीक है। तो इसमें से बहुत सारे स्टूडेंट भी हो गए जिनको ये चूल्हा मिला हुआ घर में। चौंतीस नंबर पे देख सकते हैं क्या पूछा गया, विश्व तंबाकू निषेध दिवस किस तिथि को मनाया जाता है दोस्तों? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और आप लोगों से भी रिक्वेस्ट है कभी भी नशा का सेवन ना करिएगा, ठीक है। चौंतीस का जो है करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर टू, बिल्कुल इकतीस मई जो होगा यहाँ पे आपका करेक्ट हो जाएगा। चलिए आगे देख लेते हैं पैंतीस नंबर पर क्या पूछा गया, सरकार ने बच्चों से संबंधित समस्याओं को शिकायत के लिए हेल्पलाइन नंबर जो शुरू किया, चाइल्ड हेल्पलाइन नंबर कौन सा है? तो याद रखिएगा इसका करेक्ट आंसर जो हो जाएगा option number three one double zero nine eight जो होगा आपका, वन जीरो नाइन एट जो होगा आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। कोयला किस प्रकार का साधन है दोस्तों? तो कोयला किस प्रकार का साधन है? थर्टी सिक्स का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर जैव संसाधन है, ठीक है। चलिए पूछा गया जिस संसाधन का उपयोग किया जा रहा हो जिसकी मात्रा भी ज्ञात हो ऐसे संसाधन को क्या कहते हैं दोस्तों? तो ऐसे संसाधन को क्या कहते हैं? ऑप्शन नंबर जो होगा इसका टू करेक्ट हो जाएगा, वास्तविक संसाधन कहते हैं। थर्टी एट में पूछा गया निम्न में से कौन नवीकरणीय संसाधन है? तो थर्टी एट का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर थ्री जल जो होगा करेक्ट हो जाएगा। थर्टी नाइन में पूछा गया झारखंड में स्थित एकमात्र राष्ट्रीय उद्यान बेतला नेशनल नेशनल पार्क किस जिले में है? तो बेतला नेशनल पार्क जो है किस जिले में है? थर्टी नाइन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर थ्री लातेहार में। चलिए आगे क्वेश्चन को देखते हैं, निम्न में से कौन सा मृदा संरक्षण का एक उपाय नहीं है? तो चालीस का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर वन, वन उन्मूलन, ठीक है। चलिए इकचालीस नंबर में पूछा गया झारखंड में कुल भूमि का कितना प्रतिशत वनाच्छादित है? तो इक्कीस इकचालीस का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर टू उनतीस प्रतिशत, ठीक है। क्या पूछा गया आणविक ऊर्जा के उत्पादन के लिए निम्न में से किसका उपयोग किया जाता है? तो फोर्टी टू का करेक्ट आंसर हो जाएगा option number one uranium correct हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया भारत में कोयला उत्खनन का सर्वप्रथम कहाँ किया गया था? तो कोयला उत्खनन जो है 43 का करेक्ट आंसर हो जाएगा रानीगंज, याद रखिएगा, जो कि अभी कहाँ है आपका वर्तमान में वेस्ट बंगाल में है, आसनसोल में, ठीक है, याद रखिएगा। चलिए आगे की और क्वेश्चंस को देख लेते हैं। 44 नंबर पे निम्न में से कौन सा सुनहरा रेशा के नाम से जाना जाता है? तो 44 का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर यहाँ पे 2 जो होगा करेक्ट हो जाएगा, पटसन। चलिए आगे क्वेश्चंस को देख लेते हैं। 45 नंबर पूछा गया उत्तर पूर्वी भारत में स्थानांतरित कृषि को किस नाम से जाना जाता है? तो 45 का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर 4, झूम कृषि के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया चीनी का उद्योग का कच्चा माल है, तो चीनी उद्योग का कच्चा माल इनमें से क्या है दोस्तों? तो कच्चा माल के रूप में किससे चीनी बनता है? तो आप सभी जानते हैं गन्ना का रस से चीनी बनता है, तो गन्ना करेक्ट हो जाएगा। कच्चा माल के रूप में गन्ना को उपभोग किया जाता है। उद्योग किस प्रकार की आर्थिक क्रिया है? तो उद्योग किस प्रकार की आर्थिक क्रिया है दोस्तों? तो द्वितीयक है। प्राथमिक में क्या आ जाएगा? कृषि आ जाएगा, ठीक है। और तृतीयक में सेवा क्षेत्र आ जाएगा, बैंकिंग सेवाएं, ठीक है, ये सब किसमें आएगा? तृतीयक क्षेत्र में। यहाँ पे पूछा गया उद्योग, तो उद्योग है मैन्युफैक्चरिंग से रिलेटेड, जो कि द्वितीयक क्षेत्र में आता है। झारखंड का मोरी किस उद्योग के लिए प्रसिद्ध है दोस्तों? फेमस है झारखंड का मोरी। 48 का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर 1 एल्यूमिनियम के लिए, ठीक है। चलिए आगे क्वेश्चन देख लेते हैं। 49 में क्या पूछा गया, 2011 की जनगणना के अनुसार भारत का जनसंख्या घनत्व कितना है? तो 49 का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर 2, तीन सौ बिरासी जो है करेक्ट हो जाएगा। 50 नंबर पूछा गया निम्नलिखित में से कौन जनसंख्या परिवर्तन का कारण नहीं है? तो 50 का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर 4 जो है जनसंख्या घनत्व, जबकि जन्म, मृत्यु और प्रवास ये तीनों ही जो है जनसंख्या परिवर्तन के कारण है, याद रखिएगा, ठीक है। तो प्रवास का मतलब याद रखिएगा, प्रवास का मतलब बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं जो सुख सुविधा को देखकर अपने वाले जगह को छोड़कर दूसरे जगह चल जाते हैं, या और भी ऐसे लोग होते हैं जो विपत्ति होने से, बाढ़ भूकंप आने से भी एक जगह को दूसरे जगह जाने के लिए मजबूर होते हैं, वो भी किसमें आता है? प्रवास में आता है, ठीक है। तो दोस्तों इस तरह से हम लोगों ने 50 क्वेश्चन को कंप्लीट कर लिया और एक क्विक रिवीजन था आप लोग का मॉडल पेपर का। तो आप लोग नीचे कमेंट करके बताइए कि आप लोगों ने ईमानदारी से कितना क्वेश्चन का आंसर सही दिया है, ठीक है। तो आप सबको दोस्तों एग्जाम के लिए ऑल द बेस्ट। अगर वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए, और आप लोग अगर क्लास 9 का तैयारी करना चाहते हैं वो भी नीचे कमेंट करके जरूर बताइएगा किस सब्जेक्ट का तैयारी करना चाहते हैं। तो आशा करता हूँ दोस्तों आज का वीडियो आप सबको पसंद आया। अगर पसंद आया तो बिल्कुल लाइक शेयर एंड कमेंट करना ना भूलें। तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।